तो hello my dear students, my dear friends, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइज हमारा थोड़ा सा एक दिन का गैप रहा, लेकिन हम लोगों ने फर्स्ट पार्ट जो है उसे हम लोगों ने बहुत धांसू तरीके से देखा। वर्ड मीनिंग्स जो है यहाँ पर काफी ज्यादा हमें देखने को मिल रहे हैं इस चैप्टर में, क्योंकि ये प्योर एक ऐसी लैंग्वेज में बोला गया है जैसी लैंग्वेज जो है अमेरिका के निवासी अपनी बोलचाल की भाषा में या रोजमर्रा के जीवन में इस्तेमाल करते हैं, इसलिए वो लैंग्वेज हमारी लैंग्वेज से थोड़ी सी अलग है। तो बिल्कुल आप लोगों को घबराने की, चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जहां जिस वर्ड की आपको ज़रूरत पड़ेगी, जहां अर्थ की ज़रूरत पड़ेगी, मैं साथ के साथ आपको बताते हुए चलूंगा। ना केवल शब्दार्थ देखेंगे, ना केवल भाव, ना केवल अनुवाद देखेंगे, बल्कि भावार्थ को भी हम लोग समझते हुए चलेंगे कि कहां पर किस शब्द का क्या तात्पर्य है, लेखक कहां किस बात पे क्या कहना चाह रहा है, उसके बारे में भी हम लोग बहुत अच्छे तरीके से डिस्कशन कर रहे हैं। एक पेज हम प्यार से पढ़ते हैं, शांति से पढ़ते हैं, धीरे धीरे पढ़ते हैं, वर्ड मीनिंग के साथ पढ़ते हैं। उसके बाद में जब वो अनुवाद समझ में आ जाता है कि लाइन का मतलब क्या है, फिर भाव को समझते हैं कि यहाँ पर जो हमारे लेखक है वो कहना क्या चाह रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आगे की हमारी जो लाइंस है वो हमें क्या सजेस्ट करती है। We have also come to this hallowed spot to remind America the fierce urgency of now. हम लोग यहाँ पर हॉलोड, हॉलोड मतलब ये जो पवित्र स्पॉट, स्पॉट का मतलब क्या है, हम लोग इस पवित्र स्थान पर आए हैं। क्यों आए हैं? टू रिमाइंड, रिमाइंड का मतलब क्या है, याद दिलाने के लिए। किसे याद दिलाने के लिए आए हैं? अमेरिका को याद दिलाने आए हैं कि कितनी, फियर्स का मतलब है तीव्र, अर्जेंसी का मतलब है कि अर्जेंसी मतलब कोई भी ऐसा काम जिसे तुरंत प्रभाव से, तत्काल जिस काम को किया जाए उस काम को हम कहते हैं अर्जेंसी। कि भैया इस काम को करना बहुत ज्यादा अर्जेंट हो गया है। नॉर्मली अपन क्या बोलते हैं बोलचाल की भाषा में कि ये काम भैया बहुत ही अर्जेंट है, तुरंत प्रभाव से इस काम को किया जाना जरूरी है। कि भैया अभी जो समय आ रहा है, अभी जो समय आ गया है, नाव वाला समय, इसमें इस काम को किया जाना बहुत ही जरूरी है। This is no time to engage in the luxury of cooling off और to take the tranquilizing drug of gradualism, यानी कि अब इस चीज के लिए कोई समय नहीं बचा है। This is no time, ये वह समय, ये वह समय नहीं है। कौन सा समय नहीं है कि हम इंगेज हों लग्जरी ऑफ कूलिंग, यानी कि इस मुद्दे को, इस विषय को हम लोग ठंडा पटकने में लगे रहे। जैसे होता है ना कि अरे यार अभी बड़ी गर्मा गर्मी हो रही है ये स्वतंत्रता को लेकर के, और ये हमें समान अधिकार चाहिए, हमें समान अवसर चाहिए, इन चीज़ों की बहुत ज़्यादा गहमा गहमी हो रही है, गर्मा गर्मी हो रही है, तो इसे हम लोग कूल ऑफ होने दें, थोड़ा सा इसे शांत होने दें, ठंडा होने दें। और टू टेक ट्रैंक्विलाइजिंग का मतलब है शांत करने वाले ड्रग दिए जाएं जो कि ग्रेजुअलिज्म के होते हैं, क्रमिकवाद के होते हैं। क्रमिकवाद यानी क्रमशः चीजें होंगी, धीरे धीरे होंगी भैया, ग्रेजुअली होंगी, है ना। ग्रेजुअलिज्म का मतलब ऐसे होता है कि किसी काम का धीमा धीमा होना, धीमी गति से होना। क्रमिकवाद का मतलब भी क्या है कि ये वो समय नहीं है कि आप इस मुद्दे को कि चलो ये मुद्दा अभी बहुत ज्वलंत है, बहुत गर्मा रहा है, इसको थोड़ा शांत होने तो फिर बात करेंगे। या ऐसे ड्रग, ड्रग का मतलब क्या है, ऐसी दवाई, ऐसी दवा, दवा को भी ड्रग कहते हैं, या ऐसा नशा, नशीली वस्तु आप दें कि जिससे धीमा काम हो। Now is the time to rise from the dark and desolate valley of segregation to the sunlit path of racial justice. अब ये समय आ गया है, now is the time, यानी कि क्या है, वह समय, अब वह समय आ गया है, अब समय आ गया है। कौन सा समय आ गया है? टू राइज। राइज का मतलब है कि हमें क्या होना है, उदय होना है, हमारा उदय होना है from the dark and desolate valley, के जो एक अंधकार युक्त और एक उजाड़ जो वैली है, एक जो उजाड़ घाटी है, किस चीज की घाटी है वो? सेग्रेशन की। वापस वही पृथकवाद, कल भी बताया था, मतलब पृथक्करण की, यानी कि जहां पर मैंने बहुत अच्छे से समझाया था सेग्रेशन का मतलब क्या है, जो अमेरिका में जितने लोग रहते हैं सभी अमेरिकी हैं, लेकिन अश्वेत लोगों को श्वेत लोगों ने अपने से अलग कर दिया है, यानी कि उनको पूरी तरीके से पृथक कर दिया है। सरकार की ऐसी पॉलिसीज है जिसकी वजह से श्वेत और अश्वेत में भेद हो रहा है। टू the sunlit, sunlit का मतलब क्या है, सूर्य के प्रकाश से भरे हुए पाथ पर, यानी रास्ते पर चलने का, कि भैया अब इस रास्ते पर चलने का समय हो गया है, जो रास्ता किसका है, रेशियल जस्टिस, यानी कि नस्लवादी न्याय का, नस्लवादी न्याय के रास्ते पर चलने का समय हो गया है। Now is the time to lift our nation from the quicksand of racial injustice. अब वह समय आ गया है कि हम उठाएं, लिफ्ट करें, क्या करें, उठाएं, किसको उठाएं, अपने देश को। किस चीज से? क्विक सैंड। क्विक सैंड क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा कि रेत का एक दलदल होता है, कि आप जैसे ही उस दलदल पे खड़े हुए थोड़ा भी हिलने डुलने की कोशिश करोगे अंदर उस दलदल में धंसते चले जाओगे। तो ये जो क्विक सैंड में हम लोग फंसे हुए हैं, किस तरह की क्विक सैंड में, तो रेशियल इनजस्टिस, यानी कि नस्लवादी अन्याय, नस्लवादी अन्याय की इस दलदल में जिसमें हम फंसे हुए हैं, टू the solid rock, वहां से हमें निकल करके, वहां से उठ करके हमें सॉलिड रॉक यानी कि सख्त पत्थर पर, चट्टान पर जाना होगा। सख्त कैसे लगता है सख्त, सख्त, ऐसे लिखते हैं क्या? सख्त रॉक यानी कि चट्टान पर जाना होगा। कौन सी चट्टान पर जाना होगा? तो भाईचारे की चट्टान पर हमें चढ़ जाना चाहिए इस रेत वाले स्थान से निकल करके। चलिए ऑल ओवर को एक बार देखेंगे। तो हम लोग इस पवित्र स्थान पर आए हैं अमेरिका को ये बात याद दिलाने के लिए कि हमें बहुत ही तुरंत, अत्यंत तुरंत आवश्यकता है इस समय पर कि अब ये टाइम नहीं है कि हम चीज़ों को ठंडा होने दें या फिर चीज़ों को धीमा करने वाले जो ड्रग्स हैं उनसे उन्हें धीमा किया जाए, शांत किया जाए। अब समय आ गया है कि हमें जो पृथककरण या पृथकवाद का जो सनसेट है उससे निकलना चाहिए, उससे हमारा उदय होना चाहिए। अंधकार और उजाड़ घाटी से हमें बाहर निकल करके और नस्लवादी न्याय यानी कि हर नस्ल के व्यक्ति के साथ न्याय हो, उस रास्ते पर चलना चाहिए। Now is the time to lift our nation from the quicksand of racial injustice. और अब वह समय आ गया है कि हमारे राष्ट्र को हम उठाएं कि जो वो फंसा हुआ है नस्लवादी अन्याय के अंदर, वहां से वो सख्त चट्टान की ओर आगे बढ़े। और सख्त चट्टान कौन सी है? तो भाईचारा रूपी जो सख्त चट्टान है वहां पर जाकर स्थिर हो, जिससे कि हमारे देश का भला हो सके और हमारा देश जो दो भागों में बट गया है, श्वेत और अश्वेत के भाग में, वो बंटवारा खत्म हो सके, वो पृथककरण खत्म हो सके, वो लोगों को अलग करना समाप्त हो सके और लोग मिलजुल करके और देश की तरक्की के लिए काम करें। It would be fatal. Fatal का मतलब होता है ये बहुत ही घातक होगा, खतरनाक, ये चीज बहुत ही घातक होगी फॉर द नेशन, हमारे राष्ट्र के लिए, कि हम ओवरलुक करें। क्या करें? अनदेखा करें। क्या करें बोलो? अनदेखा करें। The urgency of the movement, यानी कि वापस वही अर्जेंसी शब्द आया कि इस क्षण में जो त्वरित काम किया जाना है उसको अनदेखा करना हमारे लिए बहुत ही घातक है। And to underestimate, underestimate करने का मतलब है किसी चीज को कम समझना है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि शेर, शेर क्या होता है, मेरे सामने आने तो शेर को ऐसे पकड़ के जबड़ा फाड़ दूंगा। भाई तू शेर को अंडर एस्टिमेट कर रहा है, ये वो वाला कम समझना है, है? <laughs> कि आप शेर को क्या कर रहे हो, अंडर एस्टिमेट कर रहे हो। आप ऐसे जबड़ा पकड़ोगे ना, वो जबड़े समेत ही पकड़ लेगा आपको, है। आप हाथ अरे बार बार करते रहोगे, छोड़ दे भाई तेरे को हाथ जोड़ो, हाथ छोड़ दे, वो नहीं छोड़ेगा वो हाथ, ठीक है। तो उसको हम क्या बोलते हैं, अंडर एस्टिमेट करना, यानी कि कम समझना। तो यहां पर कम समझा जा रहा है the determination of the Negro, यानी कि जो अश्वेत लोग हैं उन अश्वेत लोगों के दृढ़ निश्चय को यहाँ के लोग जो हैं वो कम समझने की कोशिश कर रहे हैं।
अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं। तो जो दृढ़ निश्चय है यहाँ के अश्वेत लोगों का, उसे कम नहीं समझना चाहिए। और ये जो मुद्दा है पृथक्करण का, या जो न्याय का मुद्दा है कि भाई न्यायोचित जो चीजें अश्वेत लोगों को मिलनी चाहिए वो दी जाए, अगर आप इस मुद्दे को कि अर्जेंसी को नहीं समझ रहे हो कि तुरंत प्रभाव से इस पर कार्रवाई करनी चाहिए, अगर आप इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं तो इसका मतलब अश्वेत लोगों के दृढ़ निश्चय को आप क्या कर रहे हैं, कम समझ रहे हैं। The sweltering summer of the Negroes legitimate discontent will not pass until there is an invigorating autumn of freedom and equality. तो ये जो तपती, स्वेल्टरिंग का मतलब क्या है, ये जो तपती गर्मी है, क्या है, तपती गर्मी है नीग्रोस की, यानी कि अश्वेत लोगों की, अश्वेतों की जो तपती गर्मी है, जिस तरह की तपती गर्मी में वह जीवन जी रहे हैं, तपती गर्मी मतलब विषम परिस्थितियों में जो न्यायोचित नहीं है, अन्यायपूर्ण परिस्थितियों में जो वे जीवन जी रहे हैं, और उनका जो वैध यानी कि सही कानूनी जो असंतोष है, डिसकंटेंट का मतलब क्या होता है, कानूनी रूप से जो अश्वेत लोगों का असंतोष है, will not pass, वह गुजरने वाला नहीं है, वह नहीं गुजरेगा, until there is an invigorating यानी कि जब तक स्फूर्तिदायक ऑटम, ऑटम यानी कि पतझड़ का समय नहीं आ जाता। और पतझड़ के समय से क्या मतलब है, ऑटम पतझड़ नहीं आ जाता। कौन सा पतझड़, स्वतंत्रता रूपी पतझड़ नहीं आ जाता, या फिर इक्वालिटी, समानता रूपी पतझड़ नहीं आ जाता। तो भैया इस पूरे वाक्य का मतलब क्या है कि ये तपती गर्मी का जो समय है, तपती गर्मी के समय का मतलब क्या है कि आप हमारे साथ अन्यायपूर्ण तरीके से जो हमारे अवसरों को छीन रहे हैं, हमें अवसर नहीं दे रहे हैं, हमें समानता नहीं दे रहे हैं, तो ये क्या है, ये नीग्रोस के जीवन के लिए एक तरह से तपती गर्मी का समय है कि वो कुछ कर ही नहीं सकते इसके खिलाफ, बस तप रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, गर्मी के अंदर झुलस रहे हैं। तो वही स्थिति है कि निग्रोस का, अश्वेतों का जो ये लेजिटिमेट यानी कि कानूनी रूप से जो असंतोष है, will not pass, ये तब तक नहीं गुजरेगा, तब तक समाप्त नहीं होगा जब तक कि स्फूर्तिदायक यानी कि उनको स्फूर्ति देने वाला, उनको राहत देने वाला पतझड़ का समय नहीं आ जाता, अर्थात उन्हें स्वतंत्रता और समानता नहीं मिल जाती, तब तक उनके लिए ये जो खराब समय है, ये जो गर्मी का समय है, ये जो दुखद समय है, ये जो पीड़ादायक समय है, ये समय नहीं निकलने वाला। 1963 ये एक साल है, इस साल के अंदर ही निग्रोस को फ्री किया गया था 1963। नहीं, ये तो ये, जिस दिन ये स्पीच दी जा रही है, सॉरी मैंने गलत बोला, ये स्पीच वाला साल है। इज नॉट एन एंड, यानी कि उन्नीस सौ तिरसठ जो है वह अंत नहीं है, बट अ बिगिनिंग, बल्कि एक प्रारंभ है, बल्कि एक शुरुआत है। ये जो साल चल रहा है ना, इसे आप ये मत समझना कि ये अंत हो जाएगा। निग्रोस के साथ जो भी गलत हो रहा है, अश्वेत लोगों के साथ जो भी पीड़ा उन्हें दी जा रही है, अत्याचार उन पर किया जा रहा है, असमानता दी जा रही है, उनकी स्वतंत्रता को कुचला जा रहा है, ये मत समझना कि ये उन्नीस सौ तिरसठ की समाप्ति है। उन्नीस सौ तिरसठ इन चीजों की समाप्ति नहीं है, निग्रोस की समाप्ति नहीं है, बल्कि शुरुआत है। Those who hope that the Negro needed to blow off steam भाप, एंड दोज, वो लोग जो हु होप, जो कि आशा करते हैं, जो कि उम्मीद करते हैं, क्या आशा करते हैं? That the Negro needed to blow off, कि भाई नीग्रोज जो हैं उनकी भाप को उड़ा दिया जाना चाहिए, या उन्हें उनकी भाप को उड़ाने की आवश्यकता है। यानी कि उनकी जो भी समस्या है, जो भी परेशानी है, उस समस्या और परेशानी को क्या कहा गया है? स्टीम कहा गया है, भाप कहा गया है। ब्लो ऑफ का मतलब है उसे उड़ाने की आवश्यकता है। Will now he content will have a rude awakening if the nation returns to business as usual. Will now आप क्या करेगा? Will now he content, content का मतलब है उससे इसे संतोष प्राप्त होगा, उसे संतोष मिलेगा। Will have a rude awakening, और उसे बहुत ही गलत तरीके से, रूड का मतलब क्या होता है? गलत तरीके से, दुर्व्यवहार वाले तरीके से, अवेकनिंग यानी उसे जागना पड़ेगा। If the nation returns to business as usual, अगर ये राष्ट्र वापस लौट जाता है अपने कार्य पर एज यूजुअल, तो उन्हें बहुत ही ज्यादा असंतोष का सामना वहां पर गलत तरीके से इस राष्ट्र को, सोते हुए राष्ट्र को उठाया जाएगा। कुल मिला के बात यह है कि अगर तुम्हें यह लगता है, अगर तुम्हें अमेरिका को अगर ये लगता है कि भाई हम तो अब ठीक है यार, तुम्हारी मर्जी हो जो करो, कोई फर्क नहीं पड़ता, हम तो कुछ नहीं कर रहे तुम्हारे लिए, अश्वेतों हम तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं करेंगे, हम तो जा रहे हैं अपने रोजमर्रा के काम पे लगेंगे, हम तो आराम से जाकर अपना देश चलाएंगे, हम तो अपना पैसा कमाएंगे, अपने मस्त रहेंगे, हमारे को तुम्हारे से कोई मतलब नहीं। अगर ये गलती तुम करते हो कि हमें नजरअंदाज करके अगर चले जाते हो और हम जो तपन में बैठे हैं, अगर हमारी तपन को तुम शांत नहीं करते हो, तो ध्यान रखना तुम्हें जिस दिन जगाया जाएगा ना, तुम्हें अपने काम से बुला करके हटा करके जब हम दिखाएंगे कि हमारे साथ क्या हो रहा है, तो वो तुम्हारे लिए एक सुखद समय नहीं होगा। वो तुम्हारे लिए क्या होगा, एक रूड अवेकनिंग होगी, यानी कि बहुत गलत तरीके से तुम्हें जागरूक किया जाएगा, तुम्हें बताया जाएगा बहुत ही रूड तरीके से कि तुम हमारे साथ क्या गलत कर रहे हो। Negro is granted his citizenship right, Negroes जो है उन्हें दिया गया है, ग्रांट करने का मतलब क्या है? दिया गया है। क्या दिया गया है? उनका सिटीजनशिप, सिटीजनशिप राइट दिया गया है, यानी कि उनका नागरिक अधिकार। नागरिक हो गया तो क्या रे भाई, गलती पे गलती, गलती पे गलती, गलती पे गलती। नागरिक अधिकार, नीग्रोस को क्या दिए गए हैं? उनके नागरिक अधिकार, यानी कि वहां पे ग्रीन कार्ड बोलते हैं। The whirlwinds of revolt will continue to shake the foundation of our nation until the bright day of justice emerges. तो बवंडर जो है, क्या है बवंडर जो है रिवॉल्ट का, यानी विद्रोह का जो बवंडर है, विद्रोह जो हम कर रहे हैं उस विद्रोह रूपी जो बवंडर है, कंटिन्यू, वह जारी रहेगा और वह क्या करेगा? हिला के रख देगा। किसको हिला कर रख देगा? The foundation of our nation, यानी कि हमारे देश की नींव को, हमारे देश की नींव को हिलाना, हिलाकर रखना या कंटिन्यू तौर पर उसे हिलाकर रखता रहेगा। अंटिल, जब तक, कब तक हिलाता रहेगा, कब तक नींव को ठेस पहुंचाता रहेगा, जब तक bright day of justice emerge, जब तक उजला या रोशनी भरा, जब तक रोशनी भरा दिन नहीं आ जाता, किसका? न्याय का। इमर्ज का मतलब है आना या प्रकट होना, ठीक है। तो ये बवंडर जो है विद्रोह का, ये लगातार हमारे देश की जड़ों को, नींवों को हिलाता रहेगा जब तक रोशनी भरा न्याय का दिन नहीं आ जाता। जब तक ये नहीं आएगा तब तक हमारा जो ये विद्रोह है, हमारा ये जो रिवॉल्ट है, ये चलता रहेगा और ये लगातार अमेरिका की जड़ों को, अमेरिका की नींवों को हिलाता रहेगा और हम छोड़ेंगे नहीं जब तक न्याय का दिन वो नहीं आ जाता। But there is something that I must say to my people, लेकिन मेरे मन में कुछ है जो मुझे लगता है कि मुझे अनिवार्य तौर पर कहना चाहिए, अनिवार्य, अनिवार्यतया कहना चाहिए मुझे अपने लोगों को। Who stand on the warm threshold, जो कि एक गर्म द्वार पर, दरवाजे पर खड़े हैं। और कैसा है ये दरवाजा, कैसा है ये गर्म द्वार और किस दिशा में लेकर जाता है हमारे लोगों को, which leads into the palace of justice, जो हमें वो दरवाजा में कहां ले जाता है, जो हमें ले जाता है किसमें, तो एक पैलेस में ले जाता है, एक महल में ले जाता है। किस महल में ले जाता है? तो न्याय रूपी महल के अंदर ले जाता है। तो ये न्याय रूपी महल जो है ना, इसका दरवाजा बड़ा गर्म है, वार्म है, मतलब बहुत आसान नहीं है वहाँ खड़े रहना, लेकिन हमें वहाँ खड़े रहना पड़ेगा। अगर हमें न्याय रूपी महल के अंदर प्रवेश करना है तो बाहर जो गर्म दरवाजा है वहाँ खड़े रहना पड़ेगा, तपना पड़ेगा, उस गर्मी को सहना पड़ेगा, तभी एक दिन उस राजमहल के या उस महल के दरवाजे हमारे लिए खुलेंगे जो न्याय रूपी महल है, और तब हम उसमें प्रवेश कर पाएँगे, यानी कि तब हमें न्याय मिल पाएगा। In the process of gaining our rightful place, ये जो प्रक्रिया है, ये जो प्रक्रिया है, किस चीज की प्रक्रिया है? ऑफ गेनिंग, प्राप्त करने की प्रक्रिया है। क्या प्राप्त करने की प्रक्रिया है? राइटफुल प्लेस, अपना अधिकारपूर्ण स्थान, अपना अधिकारपूर्ण स्थान प्राप्त करने की ये जो प्रक्रिया है, we must not be guilty of wrongful deed. हमें यहाँ पर गिल्टी, गिल्टी का मतलब क्या होता है? आत्मग्लानि महसूस नहीं करनी चाहिए। We must not be guilty, हमें आत्मग्लानि नहीं, ओ ओ ओ ओ ओ नहीं, गलत बता दिया, गलत बता दिया। हमें अपराधी नहीं होना चाहिए। हमें क्या नहीं होना चाहिए? अपराधी नहीं बनना चाहिए रॉन्गफुल डीड्स का, यानी कि गलत कार्यों का अपराधी हमें नहीं बनना चाहिए। यानी कि हम यहाँ पर खड़े रहेंगे, हम यहाँ पर स्वतंत्रता की, समानता की, शांति की, न्याय की मांग करेंगे, लेकिन हम कोई गलत काम नहीं करेंगे, हम कोई ऐसा कार्य नहीं करेंगे जो एक अपराध की श्रेणी में आता हो, और किसी भी ऐसे आपराधिक गतिविधि या गलत कार्य के अपराधी हम नहीं बनेंगे। कुल मिलाकर के अहिंसा की ओर ले जा रहे हैं ये भी कि भैया हमें अपनी बात पुरजोर तरीके से रखनी है, अपनी मांग को पूरी जान लगाकर मांगना है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम गलत काम करना शुरू कर दें कि भाई मार पीट करके लोगों को जबरदस्ती घर से निकाल के घसीट के और उनमें धज्जियाँ उड़ा करके और फिर हम बोले कि नहीं नहीं हमें तो चाहिए, हमें तो भाई न्याय दो, समानता दो। प्लेस का स्पेलिंग गलत है सर क्या? Place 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 place, P L A C E place सही है बेटा। ये पैलेस है, देखो यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, पैलेस, इसके ऊपर महल है। ये प्लेस है, देखो इसके ऊपर मैंने क्या लिखा है, स्थान लिखा है। तो बेटा स्पेलिंग अलग है, दोनों ही स्पेलिंग्स अलग अलग हैं। ये प्लेस नहीं है, ये पैलेस है और ये प्लेस है। बोलो पहले वाले को बोलो पैलेस, दूसरे वाले को बोलो प्लेस।
है ना। Let us not seek to satisfy our thirst for freedom by drinking from the cup of bitterness and hatred. तो आइए हम लोग ना ढूंढें, हम लोगों को क्या कर, क्या नहीं करना है, हम लोगों को ढूंढना नहीं है। क्या चीज नहीं ढूंढनी है कि हम संतोष, संतुष्ट करें। किस चीज को संतुष्ट करें? तो अपनी प्यास को, हमें अपनी प्यास को किस चीज से संतुष्ट नहीं करना है? फॉर फ्रीडम, जो स्वतंत्रता के लिए हमारी प्यास है, उस स्वतंत्रता के लिए हमारी प्यास को हमें किससे संतुष्ट नहीं करना है? बाय ड्रिंकिंग। ड्रिंकिंग का मतलब क्या है? पीना। किससे? फ्रॉम the cup. Cup तो कप होता है, हम सब जानते हैं, चाय वाला कप। बिटरनेस यानी कड़वाहट, कड़वाहट, ठीक है, कड़वाहट भरा या कड़वाहट रूपी जो कप है या घृणा रूपी जो कप है, उससे हमें अपनी प्यास को शांत नहीं करना है। तो स्वतंत्रता रूपी जो प्यास है उसे हम कड़वाहट भरे या घृणा भरे या कड़वाहट या घृणा रूपी कप से हम शांत नहीं करेंगे। अच्छा, किसके प्रति कड़वाहट, किसके प्रति घृणा, यहां बात हो रही है। देखो बहुत प्यारी बात आएगी अगली लाइन के अंदर, है ना, कि हमें अपनी संत-, अपनी प्यास को संतुष्ट करने के लिए हमें नहीं ढूंढना चाहिए कि स्वतंत्रता रूपी हमारी जो प्यास है उसको हमें कड़वाहट भरे या घृणा भरे कप से अपनी प्यास को संतुष्ट करने का काम हमें नहीं ढूंढना चाहिए। चलो आगे। अच्छा, इसमें नहीं आया क्या? हाँ, अब आएगा। We must forever conduct our struggle on the high plane of dignity. हमें हमेशा फॉरएवर, कंडक्ट का मतलब है करना, अपने संघर्ष को, हमें अपने संघर्ष को जारी रखना है, हमें अपना संघर्ष तो करना ही है। ऑन the high plane यानी कि उच्च स्थान। किस चीज का उच्च स्थान? तो हमें उच्च स्थान से करना है। किस चीज के उच्च स्थान से करना है? डिग्निटी यानी कि गरिमा या गौरव के उच्च स्थान से करना है। एंड डिसिप्लिन और अनुशासन के उच्चतम स्थान से करना है कि भैया अनुशासन रह, अनुशासित रहते हुए गरिमामय तरीके से, गौरवान्वित तरीके से हमें अपने इस स्ट्रगल को, संघर्ष को हमेशा जारी रखना है, हमेशा करना है। We must not allow our creative protest to degenerate into physical violence. हमें कभी भी अनुमति नहीं देनी चाहिए, हमें कभी भी क्या नहीं करना चाहिए, हमें कभी भी अनुमति नहीं देनी चाहिए हमारे इस रचनात्मक विरोध को, हमारे इस रचनात्मक विरोध को हमें कभी भी अनुमति नहीं देनी चाहिए कि वो डीजनरेट हो, यानी कि नष्ट धर्मी। नष्ट धर्मी मतलब जो अपना धर्म भूल जाए या जिसका धर्म नष्ट हो गया हो, ऐसे नष्ट धर्मी इनटू फिजिकल वायलेंस यानी कि शारीरिक हिंसा की ओर जाकर के हमें अपने इस रचनात्मक विरोध को, प्रोटेस्ट को समाप्त नहीं करना चाहिए, या हमें कभी अनुमति नहीं देना चाहिए कि हमारा जो प्रोटेस्ट है, हमारा जो यह विरोध चल रहा है, वो जाकर के फिजिकल वायलेंस, शारीरिक हिंसा में बदल जाए और आप शारीरिक हिंसा करने लग जाओ, लोगों को मारो पीटो, जान से मार दो अपने अधिकार की प्राप्ति के लिए। हमें ऐसा कभी भी नहीं करना चाहिए, बल्कि हमेशा अपने संघर्ष को उच्च स्थान पर रखना चाहिए और गरिमा और अनुशासन के साथ हमें अपने संघर्ष को जारी रखना है। अगेन एंड अगेन, बार बार, we must rise to the majestic heights of meeting physical force with the soul force. यानी कि हर बार हमें क्या करना होगा, we must rise, हमें उठना होगा। The majestic, majestic का मतलब होता है लाजवाब या शानदार हाइट्स पर, शानदार ऊंचाई तक हमें उठना होगा। किस चीज की ऊंचाई? Meeting physical force and soul force, जहां पर हम मिला सकें, क्या मिला सकें? शारीरिक बल और आत्मिक बल। <laughs> तो हम यहां पर क्या है, शारीरिक बल को और आत्मिक बल को मिलाने का हम प्रयास करें कि हमारे शरीर के बल से हमारी आत्मा का बल जो है वो मिले। ऐसा नहीं है कि आत्मा के बल से शरीर के बल को बढ़ा दिया और जाके लड़ाई झगड़े करने लग गए। नहीं, हमें अपने शारीरिक और आत्मिक बल को मिलाना है, यानी कि मिला करके उस शानदार लाजवाब ऊंचाई तक हमें पहुंचाना है। The marvellous new militancy, sorry militancy which has engulfed the Negro community must not lead us to distrust all white people, for many of our white people, for many of our white brothers. तो यहां पर क्या है कि जो हमारी मार्वलस, यानी कि वो वापस शानदार या लाजवाब, जो हमारी नई शानदार जो नई तरीके की मिलिटेंसी है, यानी कि नए तरीके का शानदार जो आतंकवाद है, which has engulfed, जिससे कि घिरा हुआ है, जिससे किससे, इस आतंकवाद से घिरा हुआ है पूरा का पूरा क्या, नीग्रो समाज, यानी कि अश्वेत समाज जो है वह इस आतंकवाद से घिरा हुआ है। Must not lead us to, ये हमारा नेतृत्व ना करे या ये हमें ना ले जाए।
किधर ना ले जाए, टू डिस्ट्रस्ट, यानी कि अविश्वास की ओर ना ले जाए कि भैया हम सबके मन में क्या है, अविश्वास पैदा हो जाए। ऑल वाइट पीपल, जितने भी श्वेत लोग हैं उन श्वेत लोगों के विरुद्ध अविश्वास की स्थिति नहीं बननी चाहिए। For many of our white people, क्योंकि हमारे बहुत सारे व्हाइट लोगों में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं, for many of our white brothers, के हमारे बहुत सारे श्वेत भाइयों में से ऐसे भाई हैं, एज एविडेंस्ड, जैसा कि साक्ष्य सामने मौजूद है, जैसा कि सबूत सामने है, by their presence here today, कि आज अश्वेत लोग अपने अधिकार के लिए यहां पर इकट्ठा हुए हैं। अश्वेत लोग इकट्ठा हुए हैं किस चीज के लिए? अपने अधिकार के लिए। तो मुझे बताओ कि क्या ये जो ढाई लाख लोग हैं, इस ये ढाई के ढाई लाख लोग सारे के सारे अश्वेत ही हैं क्या? बताओ फटाफट से, क्या ढाई के ढाई लोग यहां पर अश्वेत ही हैं क्या, या इनमें कोई श्वेत भी है? ये सारे के सारे अश्वेत ही नहीं थे, इनमें श्वेत लोग भी थे। मतलब क्या प्यारा दृश्य होगा कि जहां पर व्हाइट्स, श्वेत लोग जो हैं, अश्वेत लोगों के साथ मिलकर के अश्वेत लोगों के अधिकार के लिए श्वेत सरकार से लड़ रहे हैं। कि श्वेत लोग श्वेत सरकार को बोल रहे हैं नहीं, आप जो इन लोगों के साथ कर रहे हो अश्वेतों के साथ गलत कर रहे हो, हम अपने अश्वेत भाइयों के साथ खड़े हैं और हम जो इनका न्यायपूर्ण अधिकार है वो इनको दिलाने के लिए हम कटिबद्ध हैं, कमर कस रखी हम लोगों ने और इनको इनका जो अधिकार है, न्यायपूर्ण अधिकार है, वो दिलाकर रहेंगे। तो ऐसे श्वेत लोग जो हैं उनके प्रति हमें अपने मन में क्या नहीं करना चाहिए, किसी भी प्रकार से अविश्वास की स्थिति पैदा नहीं करनी चाहिए, जो कि साक्ष्य सबूत है कि आज वे श्वेत लोग यहां पर क्या हैं, प्रेजेंस हैं, उनकी उपस्थिति हम यहां पर देख सकते हैं। Have come to realize that their destiny is tied up with our destiny, जो ये बात समझ चुके हैं, जो ये बात महसूस कर चुके हैं कि उनका भाग्य जुड़ा हुआ है हमारे भाग्य के साथ, यानी उनका भाग्य और हमारा भाग्य आपस में जुड़ा हुआ है। And their freedom is inextricably bound to our freedom, और उनकी स्वतंत्रता जो है, श्वेत लोगों की स्वतंत्रता जो है वो अलंघनीय तरीके से, मतलब आप उसे टाल नहीं सकते, नजरअंदाज नहीं कर सकते, टाल नहीं सकते आप इस बात को। किस बात को नहीं टाल सकते कि भाई उनकी स्वतंत्रता जो है वो जुड़ी हुई है, बंधी हुई है किससे, हमारी स्वतंत्रता से। तो उनकी स्वतंत्रता हमारी स्वतंत्रता से लगी हुई है, जुड़ी हुई है। वी कांट वॉक अलोन, हम अकेले अकेले नहीं चल सकते हैं।
हम यहाँ पर इस स्वतंत्रता के मार्ग पर अकेले नहीं चल सकते हैं। अकेला चलना हमारे लिए संभव नहीं है। हमें एक दूसरे के साथ हाथ में हाथ डालकर, हाथ से हाथ पकड़कर स्वतंत्रता के लिए चलना होगा, स्वतंत्रता के लिए कार्य करना होगा, स्वतंत्रता के लिए लड़ना होगा, तभी हमें वास्तविक न्याय या स्वतंत्रता मिलेगी। और तभी एक समाज में अश्वेत और अश्वेत लोग दोनों साथ में मिलकर एक ही समाज में रह पाएंगे और तभी उस देश का कल्याण होगा, उसके देश का भला होगा। ये चीज हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। बोलो हाँ कि ना? उम्मीद करता हूँ आज का लेक्चर अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, आपने अच्छे से एंजॉय किया होगा। Thank you very much. I will see you tomorrow. Till that take care of yourself. Not tomorrow, day after tomorrow. Till that take care of yourself. Bye bye. कल मिलते हैं। बाय।